हाय दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। और आज हम बात करने वाले हैं ये गाड़ी के ऊपर, जो गाड़ी है Maruti Suzuki Swift Dzire new model, तकरीबन टू थाउजेंड एटीन नाइनटीन की गाड़ी है, न्यू एकदम। तो इसके अंदर देखा कि देख सकते हैं काफ़ी लाइटें आ रही है, ए बी एस और हैंड ब्रेक, क्या कहते हैं इसको, ए पी एस की, पावर स्टीयरिंग की, चेक इंजन लाइट भी आ रही है, एयरबैग की भी लाइट आ रही है। ठीक है, बहुत सारे इसके अंदर <coughs> लाइटें आ रही हैं, देख सकते हो। तो इसमें ऐसा होता है कि इसके अंदर बहुत सारे लोग कंप्लेंट है मेरे पास कि भाई इसके अंदर जो है रीड नहीं करता है, और कुछ लोग बोलते हैं कि भाई इसमें इसके अंदर रीड नहीं करता है ओरिजिनल या क्रैक वर्जन। तो डीजल वगैरह में कैसा रहता है कि अगर हम लोग कभी इसमें स्कैन रीड नहीं कर रहा तो रीड्स में आप जाके करोगे, रीड अपना सॉरी रीड्स बोल रहा हूँ, अर्टिगा के अंदर, तो अर्टिगा में रीड कर लेता है। कभी अगर हम लोग Swift Dzire में कर रहे नहीं होता तो अर्टिगा में करने का। तो इसको scanning करते देखते क्या फॉल्ट कोड दिखा रहा है और किसमें ये रीड कर रहा है। ठीक है, ये स्कैनर है लॉन्च का, और इसका जो कनेक्टर है यहाँ पे लगता है, देख सकते हो ये जो कनेक्टर है इसका यहाँ पे लगता है, ये कनेक्टर लोकल डायग्नोस। इसके बाद यहाँ पे ओके पे क्लिक करना है अपने, सॉरी एशियन में जाना है, मारुति इंडियन चूज़ करना है। ठीक है, मारुति इंडियन, यहाँ पे फिर ओके, न्यू, ऑटोमेटिकली देखते हैं रीड कर रहा है कि नहीं। जैसा कि देख सकते हैं इसने विन नंबर रीड कर लिया है इसका। ठीक है, हेल्थ रिपोर्ट। तो जो लोग बोल रहे हैं कि मतलब ये रीड वगैरह नहीं कर रहा, फिर वो स्कैनर वगैरह का इशू हो सकता है या फिर कोई दूसरा प्रॉब्लम रहेगा। ठीक है, इसमें तो रीड कर लिया है, क्योंकि जैसे मेरे पास बहुत लोग कॉल करते हैं कि भाई टू थाउजेंड एटीन की या नाइनटीन की जो गाड़ी है इसके अंदर लॉन्च का रीड नहीं कर रहा है, तो अभी मैंने इसमें ट्राई किया, जैसा कि देख सकते हैं रीड कर रहा है। ठीक है, इसका हेल्थ रिपोर्ट चेक कर लेते हैं, क्योंकि इसके अंदर काफ़ी लाइट वगैरह आ रही है। हम लोगों ने जो गाड़ी एक्सीडेंट थी बनाया हुआ है, तो बेटर ये रहेगा कि अगर हेल्थ रिपोर्ट चेक करेंगे तो पूरा क्लियर हो जाएगा, जो भी इसके अंदर E P S, airbag, S R S का जो भी कोड आ रहा है सब हो जाएगा। देख सकते हैं इसके अंदर ई सी एम में फॉल्ट दिखा रहा है, ई पी एस के अंदर भी दिखा रहा है, ए बी एस में भी दिखा रहा है, आर पी एम भी बंद है इसका।
अभी हंड्रेड वन परसेंट हुआ नहीं है, एक मिनट। ओके, तो इसने रीड कर लिया। जैसा कि देख सकते हैं ई सी एम के अंदर चार फॉल्ट दिखा रहा है, camshaft position sensor, control module, passenger processor, power supply voltage, बहुत सारे फॉल्ट इसके अंदर दिखा रहे हैं, व्हीकल स्पीड इनवैलिड डाटा। तो इसको पहले फॉल्ट क्लियर करते फिर देखते क्या डी टी सी ट्रबल code आ रहा है। बट फॉल्ट क्लियर करने से पहले इसकी एक बार फोटो ले लेना अच्छा रहता है कि कभी कभी ऐसा रहता है कि फॉल्ट क्लियर हो गया तो बाद में हम लोग फॉल्ट ढूंढते तो पता नहीं चलता है। जैसे कि जैसे इंजन के अंदर जिसका ई सी you engine control module में ये चार फॉल्ट है। उसके बाद ए बी एस के अंदर पावर सप्लाई वोल्टेज का दिखा रहा है, can valid दिखा रहा है, right front wheel speed sensor circuit voltage open दिखा रहा है, यानी राइट साइड का can invalid data दिखा रहा है। इसके बाद एस आर एस मॉड्यूल के अंदर भी ड्राइवर साइड का इम्पैक्ट डिटेक्टेड बता रहा है। आ, शायद ये ये जो है ठीक है, इसका इसका स्टीयरिंग भी पूरा जाम है, मतलब घूम नहीं रहा, जैसा कि देख सकते हैं इसका स्टीयरिंग पूरा जाम है क्योंकि लाइट आ रही है इसके अंदर। और मीटर के अंदर क्या फॉल्ट दिखा रहा है, व्हीकल स्पीड इनवैलिड डाटा दिखा रहा है। तो इसको पहले फॉल्ट क्लियर करते फिर देखते। क्लियर डी टी सी पे यहाँ पे जो क्लियर डी टी सी का ऑप्शन इस पर क्लिक करना, उसके बाद यस पे क्लिक कर देना। देख सकते हो लाइट अपने आप कुछ लाइटें जा रही है इसके अंदर से, चेक इंजन लाइट निकल गई यहाँ से, ठीक है, चली गई है। Clear all fault memory failed हो गया, ठीक है, विद फॉल्ट कोड है इसके अंदर ऑलरेडी फॉल्ट कोड। तो देख सकते हो ए पी एस का जो प्रॉब्लम था सॉल्व हो गया, अभी इसका स्टीयरिंग फ्री हो गया, ए पी एस की लाइट चली गई है इसके अंदर से, ठीक है, स्टीयरिंग फ्री हो गया एकदम, पहले स्टीयरिंग घूम नहीं रहा था। अभी एयरबैग और एस आर एस का आ रहा है, उसको देख लेते क्या क्या दिखा रहा है इसके अंदर, एक सेकेंड, ठीक है। ए बी एस के अंदर जैसा कि देख सकते हैं इसके अंदर right front wheel speed sensor दिखा रहा है, यानी जो राइट साइड का इसका व्हील स्पीड सेंसर ये है, ये जो लाइट आ रही है ए बी एस की, राइट साइड का व्हील स्पीड सेंसर का तो वायर टूटा हुआ है या कट बिट रहेगा या सेंसर खराब रहेगा। सेंसर खराब नहीं होगा क्योंकि नई गाड़ी है, वायर ही कट रहा होगा, कट रहेगा शायद। Right front wheel speed sensor दिखा रहा है इसके अंदर। और एस आर एस के अंदर दिखा रहा है driver side impact detected, passenger side impact detected. तो इसमें जो बाहर सेंसर लगा हुआ रहता है, मेरे ख्याल से सेंसर का इशू, आपको सेंसर दिखाता हूँ मैं, ठीक है, क्योंकि ये फॉल्ट जो है क्लियर नहीं हो रहे, बाकी जो फॉल्ट है वो क्लियर हो चुका है इसका। जैसे कि ई सी एम के अंदर बोनट खोलना भाई जा, और आगे बम्पर में जो सेंसर लगे रहते हैं वो चेक करो कहाँ है, खोलो ना बोनट खोलो ना, देखता हूँ। तो ई सी एम के अंदर ये फॉल्ट दिखा रहा है इसके अंदर, बट ये क्लियर हो जाएगा, ठीक है। ठीक है, ऐसे refrigerator pressure sensor का दिखा रहा है इसके अंदर अभी, जो प्रेशर स्विच रहता है इसका, ठीक है। गैस नहीं होगा इसके अंदर या उसका सॉकेट नहीं लगा हुआ वो दिखा रहा है इसके अंदर। एक camshaft position sensor circuit A दिखा रहा है इसके अंदर। कुछ फॉल्ट जो थे बाकी क्लियर हो गए। इसमें अभी scanning करने के बाद और फॉल्ट क्लियर करने के बाद एक काम हुआ है, वो जो है इसका ई पी एस चालू हो गया है, ठीक है। स्टीयरिंग की लाइट चली गई, बाकी चेक इंजन लाइट भी चली गई है। गाड़ी बंद करने के बाद ये वापस से आ सकता है लाइट, बाकी ये हो गया है। तो स्पेशल फंक्शन में जाने की ज़रूरत नहीं अपने को। एस आर एस के अंदर दिखा रहा है। बम्पर के ऊपर दो ना, बम्पर के लेफ्ट साइड में दोनों छोटे छोटे सेंसर होंगे, सेंसर के वायर कटे क्या देखो। हेडलाइट खुला है इसका, हेडलाइट खुला है लेफ्ट राइट दोनों
लेफ्ट साइड बंद पैक है।
खोलने बोलो ना उसको। कौन डेंटर किसने काम किया बुलाओ उसको, सानू को बुलाओ, सानू। एक driver front sensor circuit open दिखा रहा है, ठीक है। इम्पैक्ट सेंसर जो आगे बम्पर में सेंसर लगा हुआ रहता है उसका ही फॉल्ट दिखा रहा है इसके अंदर। पैसेंजर साइड का भी दिखा रहा है और उसका भी दिखा रहा है। इससे पहले मैंने सेम आई ट्वेंटी के ऊपर वीडियो बनाया, वही जो इम्पैक्ट सेंसर है, इम्पैक्ट सेंसर जो लिख के आ रहा है, इम्पैक्ट सेंसर क्या है और कहाँ लगा रहता है वो दिखाता हूँ आपको लोकेशन। उसके लिए आपको हेडलाइट खोलना पड़ेगा या बम्पर खोलना पड़ेगा, वहाँ पे सेंसर लगा हुआ रहता है दो वायर का, छोटा सा सेंसर रहता है, उसमें येलो कलर की वायर रहती है एयरबैग की, ये उसका दिखा रहा है। और ये करंट ए डी सी, ये करंट है, तो ये फॉल्ट क्लियर नहीं होने वाला है। तो वीडियो बड़ी बन रही है, तकरीबन काफ़ी टाइम हो गया, ठीक है। इसको यहीं पॉज करता हूँ और क्या दिखा रहा है एक बार वापस से हेल्थ रिपोर्ट चेक करता हूँ। फॉल्ट जाके वापस आ रहा है, यानी वायरिंग का इशू है जो ई सी एम वगैरह का दिखा रहा था इसके अंदर, ठीक है। बट इसमें एक फॉल्ट क्लियर करने से जो ई पी एस का काम हो गया, जैसे देख सकते हैं इसमें ग्रीन में आ रहा है E P S electric power steering no fault code लिख के आ रहा है, ये जो है प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। और बाकी जो इंजन वगैरह बचा वो आपको चेक करके दिखाता हूँ मैं। तो इसके अंदर वही सब दिखा रहा है, इसके ऊपर मैं अलग से एक वीडियो बनाता हूँ, ठीक है। और मतलब ये वीडियो काफ़ी बड़ी हो रही है तो यहीं पे इसको कट करते। Thanks for watching.